हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम झटपट से til ke ladoo कैसे बनाते हैं इसकी रेसिपी देखेंगे। और तिल हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। परफेक्ट वे में बनाएंगे और इसको मेरी दादी बना के प्रिपेयर करेगी। तो चलिए फिर झटपट से इस रेसिपी को देख लेते हैं। तो तिल का लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एक मोटे तले का कढ़ाई ले लिया है और इसको अच्छे से हमें गर्म कर लेना है। इसके बाद मैं यहाँ पे आधा किलो तिल ले रही हूँ। ये मैंने सफ़ेद तिल लिया है। मार्केट से जब आप लाते हैं तो उसमें थोड़ा गंदगी वगैरह रहता है, उसे आपको साफ़ कर लेना है। और यहाँ पे इसे हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। तब तक भूनना है जब तक इसमें से एक अच्छा एरोमा ना आने लग जाए। हमें इसे जलाना नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैंने मोटे तले का कढ़ाई इसलिए यूज़ किया है ताकि जो हमारा तिल है झटपट से जल ना जाए। तीन से चार मिनट में मीडियम फ्लेम में ये अच्छे से भुन गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और पूरी तरीके से हमें इसे ठंडा कर लेना है। तिल को जल्दी ठंडा करना है तो फ़ैन के नीचे आप इसे रख सकते हैं। इसे अब हम साइड में रख देंगे। इसके बाद उसी कढ़ाई में मैंने यहाँ पे एक बड़े कप गुड़ ले लिया है और यहाँ पे जो गुड़ है इसको मैंने तोड़ लिया इस तरीके से रफली, और एक चौथाई कप पानी मैंने इसमें डाल दिया है। और इसे आपको ज़्यादा चलाना नहीं है, नहीं तो इसका जो तार जो बनना शुरू होता है ना वो ठीक से नहीं बनता है। तो थोड़ा-थोड़ा आप इस तरीके से हिला के इसे इसी तरीके से छोड़ दें और नीचे से फ्लेम ऑन करके इसे मेल्ट होने के लिए रख दें। तीन से चार मिनट बाद आप देखेंगे आपका जो चाशनी है वो बनना शुरू हो गया, काफ़ी गाढ़ा ये होना शुरू हो गया है। तो आपको फ्लेम लो में रख के आपको इसे कुक करना है। फ्लेम का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे ज़्यादा हाई फ्लेम में आपको इसे पकाना नहीं है, नहीं तो ये जल्दी से नीचे से लग जाएगा। चार से पाँच मिनट और हमने इसे पका लिया। तो देखिए अब ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है और जब आप इस तरीके से करछी ऊपर रखेंगे ना तो एक तार बनने लगेगा। तो एक तार इस तरीके से बनेगा, बूंद बूंद टपकता रहेगा। उसके बाद लास्ट में आप जो बूंद गिरेगा ना उससे एक तार बनेगा। तो इसी तरीके से एक या दो तार हम चेक करते हैं। अगर आपको इस तरीके से देखना नहीं बनता तो दूसरा मेथड आपको यहाँ पे मैं बता रही हूँ। एक कटोरी में पानी ले लें और इसमें थोड़ा सा आप इसे डाल दें और इस तरीके से जब आप हाथ से इस तरीके से लेंगे ना, एक तरफ कलेक्ट करेंगे और हाथ में इस तरीके से गोल गोल घुमाएंगे तो लड्डू बनना चाहिए। देखिए ये कहीं भी बिखर नहीं रहा है और अच्छे से परफेक्टली बन रहा है। तो हमारा चाशनी बन के तैयार हो गया है। झटपट से हमें इसका अब लड्डू बनाना शुरू करना है। तो यहाँ पे मैंने तिल ले लिया है इस तरीके से और यहाँ पे चाशनी एक तरफ रख लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें गुड़ डालेंगे और इसका फटाफट से झटपट से हमें लड्डू बनाना है। नहीं तो क्या होता है, गुड़ अगर ठंडा हो गया इसका चाशनी तो जो हमारा जो लड्डू है ना वो परफेक्टली बनता नहीं है। तो ये जो काम है आपको झटपट से करना है। देखिए इस तरीके से मेरी दादी क्या कर रही है, ये सब ट्रिक है जो बड़े लोग अच्छी तरीके से जानते हैं, बड़े बुजुर्ग बहुत अच्छी तरीके से इन्हें बनाते हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस रहता है। तो इस तरीके से बहुत गर्म है तो इसे मेरी दादी क्या कर रही है, स्पून से अच्छे से पहले मिला ले रही है।
नेक्स्ट दोस्तों हमें क्या करना है, हाथ में अच्छी तरीके से घी लगा लेना है, इससे जो लड्डू है ना हाथ में चिपकेंगे नहीं। इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इस तरीके से स्पून से लेना है। इसके बाद हाथ में अच्छी तरीके से गोल गोल घुमाना है और झटपट से लड्डू बना के तैयार कर लेना है, क्योंकि हमें ये जो चाशनी है ठंडा नहीं करना है, तो झटपट से ये काम करना है। घर में जितने ज़्यादा लोग होंगे सभी को इस काम में लगा दीजिए और झटपट से इन लड्डुओं को बना के तैयार कर लीजिए। बचे हुए चाशनी को हमने थोड़ा सा गर्म कर लिया था क्योंकि ये ठंडा हो, हो गया था, तो थोड़ा सा गर्म करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको फिर से इसमें डालेंगे और उसी प्रोसेस को रिपीट करते हुए पूरे लड्डू को बना के तैयार कर लेंगे। तो हमने इसी तरीके से पूरे लड्डू को बना के तैयार कर लिया। तो अब आप देख सकते हैं हमारे बहुत ही यम्मी टेस्टी क्रंची til ke laddu बन के तैयार हो गए दोस्तों। बहुत ही परफेक्ट बने, देखिए आपको पास से दिखा रही हूँ, बिल्कुल ही गोल गोल और बहुत ही क्रंची ये लगते हैं दोस्तों। मार्केट से ख़रीदने से अच्छा घर में आप सुरक्षित वे में इन्हें बनाएं और इसका लाभ उठाएं। बहुत ही हेल्दी होते हैं दोस्तों। तो इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।